नमस्कार, मैं हूं नवजोत रंधावा और हमारे कवि सम्मेलन में आपका स्वागत है। इलेक्शन नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए वायदों का दरिया है और डूब के जाना है। तो वायदे करने का मौसम आ गया है, या कहिए कि कहकर मुकरने का सीजन आ गया है। दो राज्यों में चुनाव का शोर है, हिमाचल में चुनाव निपट चुका है, लेकिन Gujarat में अभी भी जोर है। उम्मीदवारों के नामों की लिस्ट आ रही है, कोई रूठा है तो किसी को जबरन बिठाने की कोशिश हो रही है। जिन्हें टिकट मिला है उनकी तो खुशी सातवें आसमान पर है और जिनका टिकट कटा है वो अब सियासत में बुजुर्गवार हैं। तो चुनाव की इन्हीं तमाम चकल्लस के साथ आज हाजिर हैं हमारे तमाम कवि। चलिए स्वागत करते हैं कवि कुमारों का। हमारे साथ है नीर गोरखपुरी, बहुत स्वागत है नीर आपका। दीपक सैनी हमारे साथ है, बहुत बहुत स्वागत है। अनामिका जी हमारे साथ है, बहुत स्वागत है। और अमित जी हमारे साथ है, बहुत बहुत स्वागत है। लेकिन ये इलेक्शन नहीं आसान अनामिका जी, एक आग का दरिया है, डूब के जाना है।
बहुत बहुत कठिन है। अच्छा, ये इलेक्शन नहीं आसान, आग का दरिया है, बट डूब के जाना है नहीं, तैर के जाना है।
हाँ।
<laughs> सुनिएगा, बताती हूँ इलेक्शन में क्या क्या कठिनाइयां आती हैं, उन्हीं कठिनाइयों को लेकर के हम यहाँ आए हैं। और कुछ कठिनाइयों के साथ पाठ भी होते हैं जिनको पढ़ लेना बहुत जरूरी होता है।
जी।
स्वागत। तो उन पाठ को पढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले केवल चार पंक्तियां कहती हूँ, सुनिएगा कि अहंकार के रथ पर चढ़कर दोषी छांटे जाएंगे।
हाँ, क्या बात है।
आप इलेक्शन में आ रहे हैं उससे पहले ये जान लीजिए कि क्या क्या होगा।
हाँ।
कि अहंकार के रथ पर चढ़कर दोषी छांटे जाएंगे, भले भूल हो खुद की लेकिन दूजे डांटे जाएंगे।
हाँ,
आहट आने लगी शहर में नए चुनावी मौसम की, आहट आने लगी शहर में नए चुनावी मौसम की, गली गली में घूम घूम कर वादे बांटे जाएंगे।
क्या बात है।
गली गली में घूम घूम कर वादे बांटे जाएंगे। तब एक बात कहती हूँ, सुनिएगा, अब जो लोग इसमें पार्टिसिपेट करने वाले हैं उनको एक बात बता दूं, संभल के रहिएगा कि सत्ता की घोड़ी जब यहाँ नेताजी चढ़ेंगे, सत्ता की घोड़ी, ये देखिए चढ़ रहे हैं नेताजी, <laughs> सत्ता की घोड़ी जब यहाँ नेताजी चढ़ेंगे, धकिया के एक दूजे को फिर आगे बढ़ेंगे।
हम्म, हाँ, कोशिश कर रहे हैं चढ़ने की।
आज आप स्टूडियो में भी देखेंगे, धकिया के एक दूजे को फिर आगे बढ़ेंगे।
हाँ।
आसान नहीं इलेक्शन, डगमग है डगरिया, गाली भी मिलेंगी यहाँ थप्पड़ भी पड़ेंगे, गाली भी मिलेंगी यहाँ थप्पड़ भी पड़ेंगे, गाली भी मिलेंगी यहाँ थप्पड़ भी पड़ेंगे। और एक नजरिया एक पैरोडी से रखती हूँ, और मेरी इस पैरोडी में मेरा मन है कि जो हमारे स्टूडियो के कथित नेता हैं, कथित नेता हैं, वो इसमें पार्टिसिपेट करें और उन्हें भी ये पता चल जाए कि उनको क्या क्या करना है और वो क्या क्या करते हैं।
हाँ।
सुनिएगा।
कथक मत करवाइएगा बस।
<laughs> सुनिएगा,
हाँ, पता चला कहेंगे कि कथक करिए आप।
देखिए, कथित तो हम है, ये तो व्यथित है। आप इस बात को समझिए।
<laughs> एक दूसरे को डांटेंगे। तो आप देखिए इन दोनों को और सुनिएगा मुझे, सुनिएगा कि लाख बुरे हो लेकिन अच्छा दिखना होता है, लाख बुरे हो लेकिन अच्छा दिखना होता है, थोड़े बिकाऊ होकर पूरा बिकना होता
वाह,
क्या बात है।
है, झूठ की दम पर जब भी सच का कारोबार होता है,
हाँ,
है,
ओहो,
तब कहीं जाकर इलेक्शन पार होता है, तब कहीं जाकर इलेक्शन पार
होता है,
क्या बात है।
होता है, तब कहीं जाकर इलेक्शन पार होता है। स्वार्थ शिला पर घिस घिस कर चंदन,
हाँ,
ये बहुत अहम बात है कि आप में स्वार्थ होना बहुत जरूरी है।
बहुत जरूरी, बिल्कुल ठीक बात।
सुनिएगा कि स्वार्थ शिला पर घिस घिस कर चंदन, झूठे रिश्तों का करके वंदन, राष्ट्रवाद का पूर्ण दिखावा हो, जातिवाद का एक छलावा
क्या बात है,
क्या बात है,
हो, I Q level के बिन भी तो टिकना होता है, I Q level के बिन तो भी टिकना होता है, टिकना जितना हो जरूरी टिकना उतना होता है, घड़ियाली आंसू में असली दावेदार होता
क्या बात है,
होता है,
है, तब कहीं जाकर इलेक्शन पार होता है, तब कहीं जाकर इलेक्शन पार
क्या बात है।
पार होता है।
होता है। एक बहुत जरूरी बात और करनी पड़ेगी अब इन दिनों इलेक्शन में, सुनिएगा कि जो भी करना जितना भी करना, ध्यान रहे सब कैमरे में हो।
हाँ,
वाह,
बिना दिखाए कोई भी कुछ नहीं करता है, खास तौर से नेता। हमें भी कैमरे में लीजिएगा, हम भी कर रहे हैं। सुनिएगा, और नेताओं को ये देखिए कैमरे में हाथ जोड़ रहे हैं। एक भी समाज सेवा का काम करेंगे वहां जाकर कैमरा जरूर लेके साथ जाएंगे, खुद करने का दिखाएंगे और दूसरे का नहीं करने का दिखाएंगे भी दिखाएंगे, जरूर दिखाएंगे।
हाँ, भी दिखाएंगे।
बल्कि सुनिएगा कि जो भी करना जितना भी करना, ध्यान रहे सब कैमरे में हो, सोशल हो पाओ ना हो पाओ,
हाँ,
सोशल मीडिया के वे में हो,
सोशल मीडिया, हाँ
सोशल मीडिया के वे में हो। इलेक्शन के आते ही शालीन हो जाते हैं, इलेक्शन के आते ही शालीन हो जाते हैं, इतने बिछ जाना है कालीन हो जाते हैं, इतने बिछ जाते हैं कालीन हो जाते हैं। जनता को टॉप जनता को टोपी पहनाना भी हथियार होता है, तब कहीं जाकर इलेक्शन पार होता है, तब कहीं जाकर इलेक्शन पार होता है।
अनामिका जी, सोशल मीडिया से लेकर विनम्रता से लेकर सब कुछ हमारे नेताओं में है, और सोशल मीडिया का जितना इस्तेमाल आप वालों ने किया है और बी जे पी वालों ने किया है।
हाँ, हाँ, अच्छा।
तो मनोज तिवारी भी हमारे साथ है और हमारे साथ सर जी भी हैं।
झूठा आरोप लगाते हैं हमें कि हम कैमरा लेके चले जाते हैं। कल मेरी भगवंत से बात हो रही थी।
अच्छा।
वो तो इतना गरीब है कि उसके तो कैमरे में रील ही खत्म हो गई। और ये लोग, हम तो आम आदमी है, टोपी पहनाना तो अच्छी बात होती है। अब सर्दियां आ रही है, हम लोग इतनी लंबी टोपी देंगे जिससे कान भी कवर हो जाए, मफलर तो मेरे लिए ही होगा, बाकियों को तो टोपी देंगे, कान वाली मंकी कैप बना देंगे इस बार, उस पर लिखवाएंगे हम आम आदमी हैं।
और मफलर बन जाएगी टोपी। हाँ।
क्या बात।
तो ये झूठे आरोप लगाते हैं, कैमरा लेकर जाते हैं, हम नहीं लेके जाते, ये लोग लेके आते हैं, इनके पास बड़ा पैसा है जी।
हाँ, तो हम हम तो कैमरा, हमारे पास तो फोन भी है, इसमें चार चार कैमरे हैं, ताकि आपकी जो गतिविधियां चल रही हैं, ये सर जी आप इस बार पकड़ में आने वाले हैं, ज्यादा दिन नहीं बचे हैं इलेक्शन के लिए, आप चारों खाने चीत हो जाएंगे।
गरीब आदमी के पास एक भी कैमरा नहीं है, ये फोन में चार चार लगवा के घूम रहे हैं, तो, सिम कितनी लगवा रखी होंगी।
हाँ, तो, तो वो तो है ही है। और काहे आपके वो जो उप मुख्यमंत्री जी उस दिन क्या लेके गए थे कि देखो भाई देखो, वो देखो, वहां पे देखो, इतना ऊंचा ऊंचा पहाड़ दिखाए थे, भूल गए।
वो तो
अरे राम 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 राम, आप तो एकदम सफेद झूठ बोलते हैं भाई।
वो तो उप मुख्यमंत्री है तो कैमरा क्या, वो तो उपग्रह भी लेके आ सकता है।
My God, खैर तो नीर, आपने देख लिया ना नेता कैसे कैसे हैं।
नहीं समझ रहे।
नहीं, नेता मेरे से ना अभी किसी ने पूछा कि नेता शब्द से आप क्या समझते हो, तो मैंने कई बार इसको दोहरा के देखो, इसका मतलब समझ में आ जाएगा।
हाँ।
ताने।
नेता नेता ताने नेता ताने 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 ताने,
नेता ताने नेता ताने,
है ना, ये समझ में आ जाएगा मतलब क्या है। देखिए केजरीवाल जी सर जी यहाँ बैठे हैं, उन्होंने एक चीज बोली थी कि हम दिल्ली को पेरिस बनाएंगे।
हाँ। पेरिस?
हाँ, तो पेरिस बनाने में अभी वक्त है।
हाँ।
इन्होंने कम से कम दिल्ली में जेलों को तो थाईलैंड बना ही दिया है।
अच्छा,
क्या बात है।
इसकी शुरुआत इन्होंने तिहाड़ से कर दी है, तो ये काम अच्छा है। अभी क्या है जो ठीक है, अभी कैंडिडेट कैसे कैसे चुने गए आप देखिए, बड़ा अजीब ही उनका चला, टिकट कैसे कैसे लोगों को बांटा जाता है, ये बड़ी पीड़ा है जनता के मन में कि टिकट कैसे बांटे जा रहे हैं।
हाँ। हाँ।
एक जो सच्चा कार्यकर्ता है वो बेचारा इसी इंतजार में आता है, उसके बाल सफेद हो गए, लेकिन वो इसी इंतजार में देखता हूँ कि जनता को कहाँ तकलीफ है।
हाँ।
कविता आपके बीच में रखता हूँ, व्यंग से भरी हुई, आपको मजा आएगा सुनेगा।
स्वागत।
कि उम्मीदों के इतर की जिंदगी, उम्मीदों के इतर की जिंदगी हुई छितर बितर की जिंदगी, हुई छितर बितर की जिंदगी।
हाँ। ओ।
ख्वाहिशों के भी पर काटे गए, ख्वाहिशों के भी पर काटे गए, गजब चुनावी टिकट बांटे गए, गजब चुनावी टिकट बांटे गए।
हाँ, ओ।
किसी को गुंडा, झूठा, आतंकी या बाहुबली बहा गया, किसी के दिल पे एक्टर, क्रिकेटर या चाय वाला छा गया, किसी के दिल पे एक्टर, क्रिकेटर या चाय वाला छा गया।
हम्म।
भले ही सेवा भाव, त्याग, समर्पण से कैंडिडेट दूर रहेगा, फॉलोअर्स और पॉपुलैरिटी तो है ना, बाकी सब चलेगा।
ओ, क्या बात है,
क्या बात, प्रासंगिक है, प्रासंगिक है।
फॉलोअर्स और पॉपुलैरिटी तो है ना, बाकी सब चलेगा। सच्चे कार्यकर्ताओं के सपने हमेशा टाल देते हैं, दूध की मक्खी की तरह हर बार निकाल देते हैं, दूध की मक्खी की तरह हर बार निकाल देते हैं।
हाँ। ओ।
बॉलीवुड एक्टरों, क्रिकेटरों को जमकर बुलाया जा रहा है। व्यंग समझिएगा यहाँ पर, आजकल के बीच में जो हुआ है पूरे इस एक लाइन में व्यंग आ जाएगा कि बॉलीवुड एक्टरों, क्रिकेटरों को जमकर बुलाया जा रहा है और जनता की ख्वाहिशों को सेमीफाइनल में ही फ्लॉप बनाया जा रहा है।
हाँ। हम्म। ओ।
जनता की ख्वाहिशों को सेमीफाइनल में ही फ्लॉप कराया जा रहा है। थोक में बटेंगे टिकट तो कैंडिडेट पहले अपनी सेटिंग ही करेगा।
हाँ।
सही बात।
थोक में बटेंगे टिकट तो कैंडिडेट पहले अपनी सेटिंग ही करेगा। जिसने पूरी जिंदगी एक्टिंग की हो वो जनता से भी तो एक्टिंग ही करेगा।
ओ, क्या बात है।
जिसने पूरी जिंदगी एक्टिंग करी हो वो जनता से भी तो एक्टिंग ही करेगा। हमेशा इनकी शूटिंग, बोटिंग, एक्टिंग, प्लेइंग तक ही व्यस्तता रहेगी।
हाँ।
हमेशा इनकी शूटिंग, बोटिंग, एक्टिंग, प्लेइंग तक ही व्यस्तता रहेगी। इनको मिला टिकट तो जनता भी इनके लिए पार्ट टाइम ही रहेगी।
हाँ।
बगैर पैरामीटर सेट किए टिकट मिला तो ये जीते रहेंगे बस अपनी जिंदगी।
हम्म।
बगैर पैरामीटर सेट किए टिकट मिला तो ये जीते रहेंगे बस अपनी जिंदगी। रील की जिंदगी के लोग कहां समझेंगे गरीब के फील की जिंदगी।
ओ।
रील के जिंदगी के लोग कहां समझेंगे गरीब के फील की जिंदगी। बहुत बहुत शुक्रिया।
नहीं नहीं, ये गलत कह रहे हैं आप। देखिए, जब अभिनेता को टिकट मिलता है वो जनता की सेवा के लिए सड़कों पे उतरता है।
नहीं, और आजकल जो है ना वो ई डी भी जो है अभिनेता को बुला दे रही है। एक आप इनके परिचित हैं सर जी के, जो अंदर से जिनको सर जी ठगे हैं, हाँ, उनकी फ्रेंड को ई डी बुला ली है।
हाँ। हाँ।
ठग को सर जी ठगे और उनको बुला लिया गया है। कल आई थी, अब देखिए आज अभी कुछ दिन में फैसला आ जाएगा, परेशान मत होइए। एक्टर भी और डायरेक्टर भी सब दिखाई देगा। हाँ।
और इन सब पे हमारी ताई भी नजर रखे हुए।
है बेटी, सारे झूठ बोले हैं। एक तो मफलर बांधे घूमे, इनकी अलग चल रही है। ये नु कहे के बॉलीवुड बुलावे के फलाना बुलावे, कभी इनको टिकट दे दो नाचते डोलाइए, अपनी ना बतावे। ए, कभी राज्यसभा मांगे, कभी लोकसभा मांगे, मांगते डोले।
ताई आपको टिकट मिला?
बेटी बहुत मिले पर फिल्म के मिले।
लेकिन देखिए टिकट मिलेगा कैसे? टिकट उनको मिलेगा जिनका परफॉर्मेंस अच्छा होगा, जो काम अच्छा करेंगे, ढंग से करेंगे, है ना अनामिका जी?
बिल्कुल उन्हें ही मिलना चाहिए। और किन किन को मिल रहा है, किन किन को मिलना चाहिए, किन किन को नहीं मिला और किन किन को कैसे मिलेगा, ये सारी बातें मैं लेकर के आई हूँ।
नहीं मिला,
आइए जुड़ते हैं। पर एक बात कहती हूँ, सुनिएगा कि फर्क नहीं मंत्री सांसद या आप विधायक हो जाओ,
हाँ
वाह,
फर्क नहीं मंत्री सांसद या आप विधायक हो जाओ, दिल पर आप आप कि फर्क नहीं मंत्री सांसद या आप विधायक हो जाएं, दिल पर राज करें जनता के और जननायक हो जाएं।
हो जाए
पूरा हो देश जहां उस पथ पर चलकर कर्म करें, पूरा हो देश जहां उस पथ पर चलकर कर्म करें, इतने हो कर्तव्यनिष्ठ के टिकट के लायक हो जाए, इतने हो कर्तव्यनिष्ठ के टिकट के लायक हो जाए।
टिकट के लायक हो जाए,
लेकिन ये टिकट के लायक होते नहीं है, ये करते क्या है वो बताती हूँ कि जातिवाद का जहर घोल कर अपने वोटर छाटेंगे।
क्या बात, वाह,
टिकट चाहिए है, साम दाम दंड भेद और पता नहीं क्या क्या लगा करके इन्हें टिकट चाहिए, लेकिन जनता अब भोली भाली नहीं है, वो जानती है कि उसे पार्टी को क्या बताना है और पार्टी को कहां जाकर के टिकट बांटना है।
सब कुछ चलेगा,
ये कोई ऐसी टिकट नहीं है। तब कहती हूं कि जातिवाद का जहर घोल कर अपने वोटर छाटेंगे, गिद्धों को संरक्षण देंगे, कोयल के पर काटेंगे, गिद्धों को संरक्षण देंगे, कोयल के पर काटेंगे,
क्या बात है, वाह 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 वाह, कोयल के वाह,
काटेंगे।
खैरातों के बल पर होगा सिंहासन का सौदा जब, खैरातों के बल पर होगा सिंहासन का सौदा जब, मेहनत कश के टैक्स का पैसा मुफ्त में नेता बांटेंगे,
वाह,
हम्म, क्या बात है,
मेहनत कश के पैस मेहनत कश के टैक्स का पैसा मुफ्त में नेता बांटेंगे।
टैक्स,
तो जनता कहती है, सुनिएगा, सत्ता सवारियों और टोपी कुर्ता धारियों,
हाँ
ओहो,
सत्ता सवारियों और टोपी मफलर धारियों, रिसेंट पुजारियों और वोट के शिकारियों, काम आओ टिकट पाओ, काम आओ टिकट पाओ। अब कहती है जनता कि एक एक वोट का दाम चाहिए, एक एक वोट का दाम चाहिए, नाम नहीं अब काम चाहिए, एक एक वोट का दाम चाहिए, नाम नहीं अब दाम चाहिए, होगी सफाई तभी मिलेगी टिकट, होगी सफाई तभी मिलेगी, हो कम महंगाई तभी मिलेगी, फ्री हो पढ़ाई तभी मिलेगी, तभी मिलेगी, तभी मिलेगी, तभी मिलेगी।
हाँ,
पहले चली थी चाल अब ना चलेगी, पहले चली थी चाल अब ना चलेगी, अर्जी टलेगी यहाँ दाल ना गलेगी, सत्ता सवारियों और टोपी कुर्ता धारियों, रिसेंट पुजारियों और वोट के शिकारियों, काम आओ टिकट पाओ, काम आओ टिकट पाओ, काम आओ टिकट पाओ।
आओ टिकट पाओ। बहुत बढ़िया, बहुत खूब। ये जो आपने फ्री वाली बात कही है ना, ये सर जी को बड़ी जचती है।
अच्छा,
हाँ, ये देखिए Gujarat में बांट के आए। अब सफाई वाली जो आपने बात कही है, वो कह रहे हैं कि कूड़े का ढेर लगा हुआ, कह रहे हैं कि सफाई भी हम करा देंगे और फ्री में
हमने तो पढ़ाई वाली भी बात कही है।
हम सारी सारी सफाई करा देंगे, सारा सब सब कुछ साफ करके सत्येंद्र जैन ले गया काफी कुछ तो, और भी थोड़ा बहुत बचा हुआ है तो वो भी साफ कर देंगे।
सब कुछ दे देंगे।
बस आप हम पे, मैं तो आपका बेटा हूं, आपका भाई हूं, लोग मुझसे प्यार करते हैं, लोग मुझसे मुझे अपना बेटा कहते हैं, लोग लाडला हूं मैं लोगों का। एक बार ये संबित पात्रा भी देखना, एक दिन मेरी कितनी तारीफ करेगा, ये कितनी तारीफ करेगा मेरी एक दिन।
भाई साहब आपकी तारीफ करने के लिए मैं ही रह गया हूं क्या? है? Gujarat में कभी आप तो आठ साल से बेटा बन रहे हैं भाई साहब, कभी बेटा बन रहे। अरे मुझे तो लग रहा है नहीं, देखिए देखिए नवजोत जी देखिए, ये फिर बीच में बोल रहे हैं,
एक बार जो बेटा होता है दोबारा बेटी नहीं बन सकता, वो बेटा ही रहता है।
हाँ, फिर बीच में बोल रहे हैं, जब आप बोल रहे थे तो वो नहीं बोले।
फिर बीच में बोल रहे हैं। आप बोलते हैं तो हम बीच में नहीं बोले थे, हम अभी भी आपको बता देते हैं।
हाँ,
देखिए भाई साहब, होता क्या है कि हम जब कुछ कहना चाहते हैं आप बीच में, फिर हमारा टॉपिक से हम भटक, आपका तो नहीं, आपका भाई देखिए आपकी आदत है, आपकी आदत है, आप भटका देते हैं, ये ठीक बात नहीं है।
चलो आप ही आप ही पहले, चलो पहले आप ही झूठ बोल लो, पहले आप ही झूठ बोल लो।
हाँ तो मैं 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 झूठ नहीं, हम सत्य के पुजारी हैं और हम सत्य के साथ रहते हैं।
अच्छा ठीक है, अभी फिलहाल आप लोग झगड़िए नहीं, क्योंकि नहीं नहीं
ये पुजारियों की बात ले आते हैं बीच में, पुजारी हमेशा धर्म ले आते हैं, पता नहीं।
नहीं पुजारी तो क्या, ये इकलौते ऐसे मुख्यमंत्री हैं जिनको अपने प्रदेश के अलावा सारे प्रदेशों की चिंता है।
सुनिए ना, अब आप झगड़िए नहीं। हाँ,
हाँ। अपने प्रदेश का there is no solution that he has, but he has got solution for each and every state.
अब ये झूठ बोलते हैं तो अंग्रेजी बोलने लगते हैं, देख लो आप।
नहीं, अब आपके समझ में नहीं आती तो हम क्या करें?
अब हम नेताओं की उम्र की बात करते हैं। अब चुनाव लड़ने के लिए उम्र की भी सीमा होगी, क्यों नीर?
हाँ,
बिल्कुल होगी, और मुझे लगता है कि होनी चाहिए। ये बहुत लेट कर दिया, मुझे इसको बहुत पहले कर देना चाहिए था।
हाँ हाँ, पहले सेगमेंट में ही इसको कर देना चाहिए।
उम्र बहुत जरूरी है। हाँ, ये पहले सेगमेंट में कर देना चाहिए, दो नेताओं को बहुत पहले कर देना चाहिए था ये।
नहीं, जहां तक प्रश्न है कि मेरी तो बहुत पहले मैंने कहा राष्ट्रपति का भी चुनाव हो गया, उपराष्ट्रपति का भी हो गया, पचानवे वर्ष का हो गया हूँ, अब तो उम्मीद दिखती नहीं।
ओ, हम्म,
ठीक है।
बहुत सम्मानित है और हमारे मार्गदर्शक मंडल में भी है, लेकिन आप कभी कभी गलत मार्ग पे आकर बोल देते हैं।
हाँ, हाँ,
आप प्लीज अपनी सेहत का ध्यान रखिए, आपके लिए उम्र नहीं की है, वो जो विधायक वाले हैं उनके लिए की है, सांसद के लिए की है।
सांसद वालों के लिए,
आप तो डायरेक्ट ही कुछ बहुत ज्यादा बनेंगे आप बस।
नहीं ले, लेकिन ठीक है, मैं कह रहा हूं नेताओं के लिए भी हो जाना चाहिए। क्यों जरूरी हमें जोश युवा नेतृत्व चाहिए। सुनिएगा कि सिंह सी दहाड़ और सूझबूझ चतुराई, दो छंद रखता हूं, जरूरी है।
हाँ,
क्यों उम्र की सीमा होनी चाहिए सर?
हाँ,
क्योंकि सरकारी नौकरी में जब हर, हर चीज में, हर प्राइवेट नौकरी में वो है, तो राजनीति में भी जरूरी है
बिल्कुल,
जरूरी।
कि सिंह सी दहाड़ और सूझबूझ चतुराई, नेता है वो जिसमें पहाड़ सा ईमान हो।
हाँ,
नेता है वो जिसमें पहाड़ सा ईमान हो, रात दिन सेवा, रात दिन सेवा में वो झट से खड़ा रहे तो, रात दिन सेवा में वो झट से खड़ा रहे तो, त्याग प्रेम भाव से नाम उदयमान हो।
हाँ, हम्म,
त्याग प्रेम भाव से नाम उदयमान हो, जोश भी हो, होश भी हो, रक्त में रवानी भी हो।
हाँ,
जोश भी हो, होश भी हो, रक्त में रवानी भी हो, चूके ना कभी जो उसके हाथ में कमान हो, चूके ना कभी जो उसके हाथ में कमान हो। नेता ऐसा चाहता है देश अब जिसके लिए, नेता अब चाहता है देश अब जिसके लिए, खुद के मान से बड़ा देश का सम्मान हो।
क्या बात।
कि मुझे टिकट नहीं मिला तो अपमान हो गया, ये नहीं। अगर टिकट नहीं मिला, देश का अगर सम्मान हो रहा तो अच्छी बात है, और अगर नहीं मिला वो आगे देखिए क्यों चाहिए, अब क्यों जरूरत है, मैं बताता हूं।
हाँ,
दौर फाइव जी का ये तो टू जी पे चलेगा क्यों?
हाँ, बिल्कुल।
सही बात।
दौर फाइव जी का ये तो टू जी पे चलेगा क्यों? इतना तो आपको भी ज्ञान होना चाहिए, इतना तो आपको भी ज्ञान होना चाहिए। राजनीति सेवा के अलावा कुछ भी नहीं है।
हाँ,
राजनीति सेवा के अलावा कुछ भी नहीं है। रात दिन दौड़ भाग है, ध्यान होना चाहिए।
हम्म, बिल्कुल,
रात दिन दौड़ भाग है, ध्यान होना चाहिए। जान और पहचान ले जनता सरलता से, ऐसा भी चरित्र पे निशान होना चाहिए, ऐसा भी चरित्र पे निशान होना चाहिए। छोड़ के सियासत एक उम्र के बाद बस, छोड़ के सियासत एक उम्र के बाद बस, भक्ति, पूजा पाठ और दान होना चाहिए।
वाह, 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 वाह।
तो इसलिए जरूरी है नेताओं की आयु।
और जो इतनी लंबी लंबी कविताएं सुनाए, ऐसे कवियों के मुंह में पान होना चाहिए।
लेकिन मेरा बेटा और मेरा बच्चा जो है वो तो अभी तिरपन साल का ही है।
हाँ।
और वो जो आपने मेहनत की बात कही, दिन रात चलना चाहिए, तो प्रतिदिन प्रतिदिन दिन उर्दू का नहीं, मेरा मतलब है उर्दू का शब्द है।
तो वो प्रतिदिन पच्चीस किलोमीटर चल रहा है।
अच्छा, आप वहां भी तो होके आए थे तेल लगाना, तेलंगाना।
क्या बात है। तेल का तेल लगाना।
हाँ, तो वहाँ वहाँ का तेल, तेल का तेल और पानी का पानी हो गया।
वैसे आ, सही सीधी सी बात है कि जब चुनाव आते हैं तो बहुत सारी चीजें फ्री में बंटनी शुरू हो जाती हैं। अब इस फ्री से कोई दिल पे ना ले, क्योंकि हर पार्टी बहुत कुछ फ्री में बांटती है। अनामिका जी।
देखिए, यदि आपको फ्री में बांटने की जरूरत पड़ रही है तो इसका मतलब ये है कि आपके काम में कुछ कमी है, तभी आपको कुछ और भी हम लोगों तक पहुंचाने की जरूरत पड़ रही है। इसके बाद भी जनता जानती है और उसे पता होना चाहिए कि उसे फ्री में क्या चाहिए। ऐसा नहीं है कि जनता मना कर रही है कि आप सिर्फ काम करो, हमें फ्री में नहीं चाहिए। तो दोनों ही बातें लेकर के आई हूँ।
हाँ।
और एक बात मैं इधर जरूर याद दिलाऊंगी, अभी पिछले दिनों एक प्रस्ताव आया था सुप्रीम कोर्ट से, जिसमें यह कहा गया था कि एक व्यक्ति को डॉक्टर बनने के लिए, एक बच्चे को डॉक्टर बनने के लिए लगभग चौबीस पच्चीस लाख रुपए साल की फीस देनी होती है। तो ऐसे में एक टैलेंटेड डॉक्टर डॉक्टर नहीं बन पाता है क्योंकि उसको सालाना इतना खर्चा वो नहीं उठा सकता है। तो ऐसे में शिक्षा और स्वास्थ्य, ये दो चीजें, स्वास्थ्य सुविधा और शिक्षा, ये दो चीजें फ्री होनी चाहिए, बहुत जरूरी है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म
फ्री नहीं तो थोड़ा इसका कम भी हो।
बिल्कुल।
हम्म
तो आप जो हमें फ्री में दे रहे हैं वो हमें नहीं चाहिए, उसके बदले में काम चाहिए, और जो हमें आप नहीं दे रहे हैं वो हमें फ्री में चाहिए। तब मैं यहाँ से एक बात लेती हूँ और यहीं से प्रारंभ करती हूँ। सुनिएगा कि गिद्धों की कर फ्री में ट्रेनिंग, चिड़ियों की रक्षा कर दो।
क्या बात, वाह वाह।
गिद्धों की कर फ्री में ट्रेनिंग, चिड़ियों की रक्षा कर दो। भला करो निर्धन का कुछ यूं, खत्म यहाँ भिक्षा कर दो। भला करो निर्धन का कुछ यूं, खत्म यहाँ भिक्षा कर दो। बिजली पानी वाली टॉफी अब ना बांटो बच्चों को, बिजली पानी वाली टॉफी अब ना बांटो बच्चों को। करना है तो स्वास्थ्य की सुविधा और फ्री शिक्षा कर दो। करना है तो स्वास्थ्य की सुविधा और फ्री शिक्षा कर दो। करना है तो स्वास्थ्य की सुविधा और फ्री शिक्षा। अच्छा, ये फ्री का कंसेप्ट भी दिल्ली से निकला है।
वो तो कह रहे हैं कि हमने देखो स्वास्थ्य सुविधाएं स्कूल सारे फ्री ही कर रखे हैं।
देखिए, आप Gujarat जा रहे हैं तो मैं एक दोहा आपकी शान में पढ़ दूं, बड़ा प्यारा सा, और जो लेकर के जा रहे हैं उसमें भी मैं आपको बता देती हूँ।
ये दोहा कतर की बातें बीच में ले आते हैं, पता नहीं। हिंदू मुस्लिम से बाहर कब आओगे आप लोग, मुझे समझ में नहीं आता।
क्या बात है। मुझे मैं मैं समझ गई, यदि आपको कविता समझ में आई होती तो आज आपके साथ एक कवि खड़ा होता।
दोहा कतर ईरान, हमें क्या लेना इससे।
ओ
ये,
आज मैं सारे देश को बता दूं, अगर वो कभी मेरे साथ खड़ा होता तो मैं नीचे पड़ा होता।
चलिए, दोहा पढ़ दीजिए अब आप।
तभी कुछ भला होता कि दिल्ली दिल्ली से पंजाब हो आप पहुंचे Gujarat, दिल्ली से पंजाब हो आप पहुंचे Gujarat, कठिन डगरिया है यहाँ, इजी नहीं है बात, सुनो जी इजी नहीं है बात, नहीं मिलेगी खैरात।
वाह,
सुनिएगा कि किस्मत की तहरीर बताकर कागज सादा थमा दिया। ये आपने अभी अभी कहा कि जो आप मांग रहे हो वो ऑलरेडी इन्होंने दे रखा है, इन्होंने कैसा दे रखा है वो बताती हूँ, सुनिएगा केजरीवाल जी।
बताओ।
कि किस्मत की तहरीर बताकर कागज को समा कागज सादा थमा दिया, उससे राशन मांगा हमने भाषण ज्यादा थमा दिया, उससे राशन मांगा हमने भाषण ज्यादा थमा दिया, नहीं किसी को खाली हाथों दर से जाने दिया कभी। नहीं, हर बात का उत्तर है इनके पास। नहीं किसी को खाली हाथों दर से जाने दिया कभी, उम्मीदों उम्मीदें वो लेकर आया, इनने वादा थमा दिया, उम्मीदें वो लेकर आया, इनने वादा थमा दिया।
हमने हमेशा उम्मीद से ज्यादा दिया है, दिल्ली वाले जानते हैं। आप इन लोगों को देखो ना जिन्होंने इतना बड़ा कूड़े का लबादा थमा दिया।
नहीं अब मैं मैं अपना पढ़ते हुए मैंने जैसे ही एक्सप्रेशन देखा और वो एक्सप्रेशन क्या कह रहा है वो बताती हूँ कि उन्हें सेल की पड़ी जरूरत जिन्हें जीत की आस नहीं, उन्हें सेल की पड़ी ज...
हम्म,
आप क्यों इतना चुप बैठे हैं?
हाँ
सुनिएगा, आप सुनते रहिएगा कि उन्हें सेल की पड़ी जरूरत जिन्हें जीत की आस नहीं, दिल पर परचम फहराने का कौशल जिनके पास नहीं, दिल पर परचम फहराने का कौशल जिनके पास नहीं, नहीं कौशल जिनके पास नहीं, खैरातों के लेकर वादे वे रणथल में खड़े मिले, खैरातों के लेकर वादे वे रणथल में खड़े मिले, जिन लोगों को अपने कामों पर अंबर विश्वास नहीं, जिन लोगों को अपने कामों पर अंबर विश्वास नहीं।
पास नहीं।
इनको हम पे विश्वास नहीं और हमारे पास भी विश्वास नहीं है, हम करें क्या?
ऐसे में ऐसे में ये क्या करने को कहते हैं वो और बता देती हूँ, फिर सुनिएगा कि सेल लगी है जल्दी आओ, पहले आओ पहले पाओ। सेल लगी है जल्दी आओ, पहले आओ पहले पाओ, वादे करके वोट जुटाओ फिर अपनी सरकार बनाओ, वादे करके वोट जुटाओ फिर अपनी सरकार बनाओ, आओ भाषण सुनने आओ कथनी करनी एक न पाओ, आओ भाषण सुनने आओ कथनी करनी एक न पाओ, जंगल काटो शहर बनाओ फिर नारे दो पेड़ लगाओ, जंगल काटो शहर बनाओ फिर नारे दो पेड़ लगाओ, फिर नारे दो पेड़ लगाओ।
क्या बात है, क्या बात है।
हमें तो अपने काम पे पूरा भरोसा है। एक बार एम सी डी में भरोसा करके देखो हमारे ऊपर। ये लोग तो फ्री में बांट रहे हैं सब कुछ, हमने कुछ फ्री में नहीं बांटा। हम लोग हम लोग डिलीवरी दे रहे हैं, लोगों को करके दे रहे हैं। ये लोग तो कोरे कोरे नारे लगाते हैं, लोग कैमरा जीवी लोग हैं तो कुछ नहीं करते।
कैमरा जीवी हैं आप सुधांशु जी।
कैमरा जी भी
बड़ी विनम्रता से एक बात कहना चाहता हूं। ये आठ साल पहले आए थे और रामचरितमानस में तुलसीदास जी कह गए हैं, जहां सुमति तहां संपत्ति नाना, जहां कुमति तहां विपत्ति निदाना। तो जो दिल्ली में जो हो रहा है वो आठ वर्षों में देखा गया है और आठ वर्ष आगे भी लोग देख रहे हैं।
हम्म
आने वाले समय में आप देखेंगे कि दिल्ली में क्या इनकी हालत होती है। फ्री में बांटने से कोई सरकारें नहीं चलती हैं, आपको जनता के लिए काम करना पड़ेगा और विकास की सौगात देनी पड़ेगी। अगर आप विकास नहीं कर सकते हैं तो, तो जनता आपको वापस बुलाने वाली नहीं।
हम्म
ये लोग रामलीला से बाहर क्यों नहीं निकल रहे? तीन महीने हो गए अब तो।
अरे वही राम है भाई, आपकी आपकी नानी ने राम राम मंदिर जाने को मना किया था ना, और अब वही आप फ्री में लेके जा रहे हैं। ये देखिए, ये ठीक
मे, मेरी नानी ने मुझे
हाँ
नहीं, ये देखिए एक नहीं
मुझे मना किया था, आपको थोड़ी मना किया।
कि सिंह सी दहाड़ और सूझबूझ चतुराई,
हाँ
हाँ
दो छंद रखता हूं, जरूरी है, क्यों उम्र की सीमा होनी चाहिए
वाह।
हाँ
सर, क्योंकि सरकारी नौकरी में जब हर, हर चीज में, हर प्राइवेट नौकरी में वो है तो राजनीति में भी जरूरी है कि सिंह सी दहाड़ और सूझबूझ चतुराई, नेता है वो जिसमें पहाड़ सा ईमान हो,
बिल्कुल। हम्म हाँ
हाँ
नेता है वो जिसमें पहाड़ सा ईमान हो, रात दिन सेवा रात दिन सेवा में वो झट से खड़ा रहे तो,
हाँ
क्या बात,
रात दिन सेवा में वो झट से खड़ा रहे तो त्याग प्रेम भाव से नाम उदयमान हो,
हम्म
वाह,
त्याग प्रेम भाव से नाम उदयमान हो, जोश भी हो होश भी हो रक्त में रवानी भी हो,
हाँ
हाँ
जोश भी हो होश भी हो रक्त में रवानी भी हो, चूके ना कभी जो उसके हाथ में कमान हो, चूके।
क्या बात,
हाँ।
Gujarat हिमाचल में चर्चा ही नहीं पार्टी की, जाकर वहां भी कुछ मंत्र तो फूको ना, जाकर वहां भी कुछ मंत्र तो फूको ना।
हाँ
पूछा खड़गे जी से कैसे जीतोगे तो बोले, पूछा खड़गे जी से कैसे जीतोगे तो बोले, मुझे नहीं पता है, मुझसे मत पूछो ना।
और तो खैर हाँ हाँ अच्छा
नहीं मम्मी, मम्मी से लेते हैं। मम्मी
तो चलिए अब हम उम्मीद यही करते हैं कि लोकतंत्र का उत्सव धूमधाम से निपटे, नेता जो वायदे करे उस पर सौ फीसदी खरा उतरे, लोकतंत्र की महिमा अपरंपार रहे, जीते तो व्यवहार में विरोधियों के लिए भी सत्कार रहे। तो इसी के साथ कवि सम्मेलन में अभी के लिए बस इतना ही। अच्छी और सच्ची खबरों के लिए देखते रहिए good news today.